हेलो बच्चों, कैसे हैं? मैं अमित वर्मा आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं Carbo Chemistry क्लासेस में। तो आज हम लोग अपना लेक्चर जो स्टार्ट करेंगे वो हमारा एक NAMED REACTION पे बेस्ड होगा। और ये NAMED REACTION जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट NAMED REACTION है। ये इतनी इंपॉर्टेंट है Chemistry के लिए कि ये लगभग सारी रिएक्शंस के साथ कंपाइल करके आती है। जैसे कि हम लोग जानते हैं कि जैसे हमें इंग्लिश सीखना है तो ए बी सी डी आनी चाहिए, है ना, हिंदी सीखना चाहिए तो उसे छोटा बड़ा, वैसे गणित आनी, गणित सीखने के लिए हमें गिनती आनी चाहिए। वैसे ही हमको Chemistry पढ़ने के लिए या Chemistry जानने के लिए हमें एक NAMED REACTION पढ़ने चाहिए। उस रिएक्शन का नाम क्या है? Michael Addition reaction. तो देखिए, Michael Addition reaction है बहुत छोटा सा टॉपिक, लेकिन बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है और मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है हमारा ऑर्गेनिक Chemistry के लिए। देखिए, अगर हम माइकल एडिशन की बात करें, किसकी बात करें? माइकल एडिशन के लिए। अगर हम माइकल एडिशन की बात करें तो इसका नाम एक और होता है कॉन्जुगेट एडिशन। कॉन्जुगेट एडिशन, वो भी कौन सा conjugate addition? One four conjugate addition बोलते हैं इस रिएक्शन को। क्यों बोलते हैं अभी हम आपको बताएंगे। तो देखिए, ये जो माइकल एडिशन होता क्या है, माइकल एडिशन में कोई भी आपका न्यूक्लियोफाइल होगा, पहले सिंपल आपका क्या होगा, कोई भी एक न्यूक्लियोफाइल होगा, वो रिएक्ट करेगा किसी alpha beta unsaturated carbonyl compound से, और भी डिफरेंट तरह के हो सकते हैं, मैं आपको बाद में बताऊंगा। और इसको हम ट्रीट करते हैं किसी भी बेस के प्रेजेंस में, फिर हमारा एक प्रोडक्ट बनता है one four conjugate addition product. Addition product, इसी का नाम क्या होता है हमारा? माइकल प्रोडक्ट। तो ये कुछ नहीं है, एक न्यूक्लियोफाइल होता है जो अटैक करता है किसी भी alpha beta unsaturated carbonyl compounds में या कंपाउंड्स पे, कार्बोनिल भी बोल सकते हैं, कंपाउंड्स भी बोल सकते हैं, और उसको हम किसी बेस की प्रेजेंस में ट्रीट करें, देन हमारा एक one four conjugate addition product बनता है। इसी का रिएक्शन को नाम होता है Michael Addition reaction. ठीक है, अगर हम Michael Addition reaction की बात करें, जो ये हमारा न्यूक्लियोफाइल होता है, ये न्यूक्लियोफाइल ये हमारा होता है एक Michael donor. इसका नाम क्या होता है? Michael donor. वैसे ही जब ये हमारा जो अनसेचुरेटेड कंपाउंड्स होते हैं इनको बोलते हैं माइकल acceptors. क्या बोलते हैं? Michael acceptors. तो देखिए जो हमारे माइकल डोनर्स होते हैं ये हमारे एक एक्टिव मिथिलीन कंपाउंड्स होते हैं। क्या होते हैं? एक्टिव मिथिलीन कंपाउंड्स। इसका मतलब क्या है? एक्टिव का मतलब क्या होगा? कोई इनफ एसिडिक प्रोटॉन होगा, एक मिथिलीन ग्रुप होगा और कंपाउंड्स होगा। उनको हम कैटेगराइज कैसे करते हैं? देखिए कोई भी एक्टिव मिथिलीन कंपाउंड, देखिए ये आपका सी एच टू ग्रुप, ये क्या है आपका मिथिलीन ग्रुप, इसका नाम है मिथिलीन ग्रुप। ये अटैच हो किसी भी इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप से, ये किसी भी इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप से अटैच हो। जब देखिए यहाँ पे इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप अटैच हो गया तो ये प्रोटॉन कैसे हो जाएंगे? एसिडिक। ये प्रोटॉन जब एसिडिक हो जाएंगे इसीलिए इसको बोलते हैं एक्टिव मिथिलीन ग्रुप। क्या बोलते हैं? Active methylene group. तो देखिए फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें कि कौन-कौन से हो सकते हैं, तो देखिए सी एच टू तो अपना रहेगा ही, कोई भी इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगा दीजिए, सी ओ आर लगा दिए, एसिड लगा दीजिए, ये आपका आर यहाँ पे एच लगा दीजिए। और अब मान लीजिए हमने यहाँ पे और भी ले सकते हैं, C H two C O O R, आप एस्टर भी ले लीजिए, एस्टर भी ले लीजिए। और क्या कर सकते हैं, सी एच टू यहाँ पे सी एन ग्रुप ले लीजिए, ये भी क्या हो जाएगा, इनफ एसिडिक हो जाएगा। अगर और, और अभी आपको लेना है तो यहाँ से C H two C O N H two और यहाँ से सी ओ एन एच टू। देखिए जिनके पास एक्टिव मिथिलीन ग्रुप होगा सबके पास देखिए क्या है, एक्टिव मिथिलीन ग्रुप, क्योंकि ग्रुप कैसे अटैच है, minus I group. Minus I group होंगे मतलब इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, तो ये इधर से प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन से अट्रैक्ट करेंगे, फिर ये जो प्रोटॉन होगा ये इनफ एसिडिक हो जाएगा, बेस के लिए इजीली अवेलेबल होगा, जो ये बेस है इसीलिए इसको बोलते हैं एक्टिव मिथिलीन कंपाउंड्स। ये हमारे माइकल डोनर्स हो सकते हैं। क्या हो सकते हैं? माइकल डोनर होते हैं। ठीक है, अब हमने माइकल डोनर के बारे में पढ़ लिया। अब हमारे जो माइकल एक्सेप्टर्स होते हैं वो कौन-कौन होते हैं, आइए उनकी बात करें। ये नोट डाउन कर लीजिए इतना। देखिए अगर हम माइकल एक्सेप्टर की बात करें, माइकल एक्सेप्टर की बात करें तो alpha beta unsaturated carbonyl compounds, तो ये आपका ये कार्बोनिल कंपाउंड आपका यहाँ पे मान लीजिए हमने आर मान लिया। तो देखिए ये पोजीशन क्या है, वन टू थ्री फोर या पोजीशन जीरो alpha बीटा, इसीलिए इसको बोलते हैं alpha beta unsaturated carbonyl compounds. ये कुछ भी हो सकता है, आर हमारा कुछ भी हो सकता है, एच हो सकता है, आर बराबर हमारा कोई एल्काइल ग्रुप्स हो सकते हैं, या हमारा ओ आर हो सकता है, या एन एच टू हो सकता है, ठीक है। यानी जो ये है alpha बीटा, ये भी ग्रुप कैसा हुआ, ध्यान से देखिए, ये भी क्या हुआ, एक इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप। तो यानी अगर हम इसको माइकल एक्सेप्टर की बात करें तो इसको हम क्या ऐसे लिख सकते हैं, ई डब्ल्यू जी, ई डब्ल्यू जी। अगर ऐसा सिस्टम है तो माइकल एक्सेप्टर, अगर एक्टिव मिथिलीन कंपाउंड है तो Michael donor, दोनों को आपस में ट्रीट कर दीजिए in the presence of strong base. The base बहुत तरह के यूज किए जा सकते हैं, जैसे कि सोडियम एथॉक्साइड, सोडियम मेथॉक्साइड, बहुत तरह के base, N A O H, K O H, sodium hydride, आप कोई भी बेस ले लीजिए, आपको जो एग्जाम में दिया होगा उसके हिसाब से आप काम करेंगे, ठीक है। तो ये हमारी रिएक्शन होती है। तो ये रिएक्शन देखिए कैसे प्रोसीड होती है, हम एक एग्जाम्पल के थ्रू प्रोसीड करते हैं, ठीक है। नोट डाउन कर लीजिए इतना। देखिए अगर हम एग्जाम्पल की बात करें, अपने बेस्ट एग्जाम्पल की बात करें, तो हमने कोई एक एक्टिव मिथिलीन कंपाउंड ले लिया, मान लीजिए हमने कीटोन ले लिया, ठीक है, यहाँ पे क्या ले लिया, कीटोन। ये हमारा क्या है, Michael donor, ठीक। फिर इसको हमने ट्रीट किया किसी भी माइकल एक्सेप्टर से। माइकल एक्सेप्टर हमारा क्या होगा, alpha beta unsaturated carbonyl compound. चलिए मान लीजिए इसको डिफ्रेंशिएट करने के लिए हमने ले लिया सी एच थ्री ले लिया, क्या ले लिया, सी एच थ्री ले लिया। और फिर इसको हमने किसी भी बेस की प्रेजेंस में ट्रीट कर दिया, जैसे हमने सोडियम इथॉक्साइड, और एक प्रोडक्ट हमारा पी बनेगा, लेकिन अभी हमें नहीं पता है क्या बनेगा, होगा वन फोर एडिशन, ये क्या बनेगा आइए हम उसको मैकेनिज्म के थ्रू सीखेंगे। कैसे सीखेंगे मैकेनिज्म। ये हमारा क्या है, माइकल एक्सेप्टर। देखिए जब अगर हम मैकेनिज्म की बात करें, मैकेनिज्म की बात करें तो सबसे पहले क्या होता है, बेस आएगा। देखिए ये जो बेस होता है ये कैसे डिसोसिएट करता है, E T O minus plus N A plus. ये हमारा साल्ट होता है, ये हमारा क्या है, बेस, ये हमारा बेस पार्ट होता है। मैं इससे पहले बता चुका हूँ, ये बेस होता है। ये क्या करेगा, यहाँ से आएगा, देखिए H H C O R C O R. अगर हम बात करें ये ओ ए टी एल्कोक्साइड आयन, ये बेस है, ये देखिए ये प्रोटॉन देखिए यहाँ से ये इलेक्ट्रॉन माइनस आई ग्रुप है, ये इलेक्ट्रॉन इधर खींच रहा है, ये इलेक्ट्रॉन इधर खींच रहा है, ये प्रोटॉन क्या हो गए, एसिडिक, ये प्रोटॉन एसिडिक हो गए, बेस आएगा इस प्रोटॉन को अब्स्ट्रैक्ट करेगा, क्या बनाएगा, ई टी ओ एच, यानी हमारा इथेनॉल निकल जाएगा और कुछ इस तरह का हमारा न्यूक्लियस बनेगा सी ओ आर। ठीक है, अब देखिए ये जो एनायन बना है ये क्या है, एनायन, ये क्या है, एक रिजोनेंस स्टेबलाइज, आप कार्बेनायन भी बोल सकते हैं। आपका क्या है, एनायन, ये एनायन कैसा है, रिजोनेंस स्टेबलाइज, यहाँ पे एन ए प्लस आ जाएगा और सी ओ आर। देखिए जो ये एनायन हमारा बना है, जो एनायन ये हमारा बना है, अगर हम इस एनायन की बात करें तो रिजोनेंस स्टेबलाइज है, इसी को क्या बोलते हैं, इनोलेट आयन। इतना बात समझ गया, मैं पहले भी बता चुका हूँ, जो एनायन रिजोनेंस स्टेबलाइज होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, इनोलेट आयन। ठीक है, अब देखिए ध्यान से, अब क्या होगा, ये हमारा रिजोनेंस स्टेबलाइज है, अब क्या होगा, हमारा माइकल एक्सेप्टर आएगा, क्या आएगा, माइकल एक्सेप्टर। तो माइकल एक्सेप्टर हमारा क्या है, C H two C H C O, हमने क्या ले रखा है यहाँ पे, सी एच थ्री ले रखा है। ठीक है, माइकल एक्सेप्टर होगा। अब ध्यान से देखिए क्या होगा, ये इलेक्ट्रॉन बैक होंगे, यहाँ पे क्या है, ये निगेटिव चार्ज आएगा, ये निगेटिव चार्ज कहाँ पे अटैक करेगा, इस कार्बन सेंटर बीटा पोजीशन पे, ये जीरो पोजीशन, ये alpha, ये बीटा, फिर इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट इस तरफ होगा और ये कुछ ऐसा बनेगा न्यूक्लियस। तो अगर हम बात करें, इसको मैं ऐसे लिख रहा हूँ, देखिए ये C O R C H C O R, ये पार्ट हो गया। ये जो कार्बन है अगर हम नंबरिंग कर लें तो ये वन टू थ्री फोर, ये फोर्थ कार्बन पे अटैच हुआ है। ठीक है, फोर्थ, फिर सी एच, इसके बीच में डबल बॉन्ड बनेगा, ये ओ माइनस, यहाँ पे एन ए प्लस, फिर यहाँ पे क्या रहेगा, ये हमारा सी एच थ्री ग्रुप यहाँ पे कुछ इस तरह से एग्जिस्ट करेगा। ठीक है, अगर डिफ्रेंशिएट करने के लिए है तो चलिए हम इस एटम का नाम दे देते हैं, इसको वन टू थ्री फोर दिया है तो इसका नाम हमने दे दिया ए, तो A attach with fourth atom. ठीक है, देखिए अब क्या है, अब क्या होगा, अब हम थोड़ा रब कर रहे हैं क्योंकि स्पेस नहीं है, ध्यान से देखिए, ठीक, अब यहाँ से क्या होगा, अब क्या करना है आपको, यहाँ पे हम हल्का हल्का सा एसिड डाल देते हैं, ठीक है, डाइल्यूट एसिड डाल देते हैं पाँच या दस परसेंट। फिर क्या होता है, ये जो सॉल्ट फॉर्म है ये हाइड्रोलाइज हो जाएगा, किसमें चेंज हो जाएगा, एक इनॉल फॉर्म में। तो ये R C O C H C O R, ठीक, यहाँ पे क्या है सी एच टू, फिर C H double bond C O H, यहाँ पे क्या हो जाएगा सी एच थ्री। ये देखिए कैसी है, ये इन है, ये इन बॉन्ड, ये क्या है ऑल, तो ये हमारी एक इनॉल फॉर्म है। अब ये इनॉल फॉर्म जैसे बनी, ये क्या करेगी, टाटोमराइज कर जाएगी, किसमें किसमें टाटोमराइज कर जाएगी, अपने यहाँ से टाटोमेरिज्म शो करेगा, टाटोमेरिज्म, और ये कीटो फॉर्म में चेंज हो जाएगा और हमारा कुछ न्यूक्लियस इस तरह का बनेगा, R C O C H R C O C H two C H two C O C H three. यही हमारा क्या है प्रोडक्ट, यही हमारी कीटो फॉर्म होती है, कीटो फॉर्म ही हमारा प्रोडक्ट होता है। ठीक है, अब देखिए जो ये कीटो फॉर्म हमारी प्रोडक्ट है, जो हमने आपको पहले बताया था कि क्या ये वन फोर कंजुगेटेड प्रोडक्ट है कि नहीं है, तो देखिए ध्यान से, इसका एक नंबर ऑक्सीजन को दो दिया था, इसको थ्री, ये फोर। देखिए जो हमारा ये कहाँ से पार्ट आया, ये कौन सा पार्ट है, ध्यान से देखिए, ये हमारा Michael donor का पार्ट है, Michael donor का। ये कौन सा पार्ट है, माइकल, माइकल एक्सेप्टर का। ठीक है, तो क्या है माइकल एक्सेप्टर का, देखिए कौन सी पोजीशन पे अटैच हो रहा है, फोर्थ पोजीशन पे। और रिएक्शन के अगर दौरान देखें तो वन पोजीशन पे भी कुछ ना कुछ रिएक्शन हो रही थी, इसलिए इसको बोलते हैं वन फोर कॉन्जुगेट एडिशन। मतलब जो Michael donor है उसका जो कार्बन अटैच होता है फोर्थ पोजीशन पे अटैच होता है, इसलिए कॉन्जुगेटेड प्रोडक्ट हमारा one four conjugated addition product है। इतना समझ गए, नोट डाउन कर लीजिए अच्छे से। देखिए अगर हम बात करें तो हर बार मैकेनिज्म सीख लिया है, अब आपको क्या करना है, अब आपको कोई भी एग्जाम में क्वेश्चन आएगा तो आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में मान लो बैठे हैं, आप मान लीजिए एकेडमिक एग्जाम्स में बैठे हुए हैं, तो वहाँ पे तो मैकेनिज्म करनी है, लेकिन जब आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में बैठते हैं तो ये रिएक्शन क्या होती है, मल्टीपल रिएक्शंस के साथ आती है, तब देन आपके पास टाइम कम होता है, तब आपको वहाँ पे क्या करना है, आपको ट्रिक के आधार पे प्रोडक्ट लिखना होता है। तो हमारा जो ट्रिक होगा वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए। तो देखिए अगर हम ट्रिक की बात करें, बहुत ध्यान से समझिएगा, बहुत ध्यान से समझिएगा, बहुत ही आसान है, मैं बता दूं 30 सेकंड से भी कम समय लगेगा, 30 के 20 सेकंड से भी कम समय लगेगा जब आप प्रैक्टिस में आ जाएंगे मैकेनिज्म लिखने के लिए। तो देखिए आप पहले क्या करिए, ट्रिक पे ले लीजिए, पहले आप Michael donor ले लीजिए। मान लीजिए कोई भी आपको Michael donor दिया है तो एग्जाम्पल के तौर पे हम वही ले चलेंगे। तो ये Michael donor है, आप Michael donor ले लीजिए और साथ में लिख लीजिए माइकल एक्सेप्टर भी, जो कोई भी जैसा भी आपको माइकल एक्सेप्टर दिया हो, ठीक है, जैसा भी आपको माइकल एक्सेप्टर दिया हो, क्या करना है आपको, Michael donor से क्या करना है, Michael donor से एक एच कम कर दीजिए, एच कम कर दिया। फिर क्या करना है, Michael donor से एक एच कम कर दीजिए और फिर क्या करिए, चलिए इसको भी यहाँ पर लिखे रहने दीजिए, ठीक है, ऐसे लिखा है। फिर कैसे लिखना है, क्या करना है, Michael donor से, ये आपका क्या है लिख लेते हैं यहाँ पे, नहीं भूल जाएंगे आप लोग, ये Michael donor है, ये क्या है आपका माइकल एक्सेप्टर, ठीक है। अगर हम बात करें तो आपको Michael donor से एक एच कम करना है, क्या करना है, एक एच कम कर दीजिए, एक एच कम हो गया, ठीक। ये एक एच कम होने के बाद माइकल एक्सेप्टर को क्या करना है, इस डबल बॉन्ड को रिड्यूस करिए, इस डबल बॉन्ड को क्या करिए, रिमूव करिए, इस डबल बॉन्ड को, एक डबल बॉन्ड को रिड्यूस करिए। हमने क्या किया, रिड्यू रिमूव कर दिया और बाकी सारा ऐसे रहने दिया। जब हमने क्या किया है, जब इसको हमने एक बॉन्ड रिड्यूस कम किया है तो जो ये वाला बीटा पोजीशन है, ये जीरो alpha पोजीशन है, देखिए ये जीरो, ये alpha, alpha पोजीशन पे जो एच है, alpha पोजीशन पे एच, एक एच ऐड कर दीजिए, ठीक है, alpha पोजीशन पे एक एच ऐड कर दीजिए और बाकी इसके बीच क्या करिए, बॉन्ड फॉर्म कर दीजिए बस, ठीक है। मतलब क्या करना है, Michael donor से एक एच कम करिए, माइकल एक्सेप्टर का डबल बॉन्ड रिमूव करिए, alpha पोजीशन पे एच ऐड कर दीजिए और बीटा पोजीशन ये क्या हो जाएगी, बीटा पोजीशन और ये Michael donor के बीच में क्या करिए, बॉन्ड बना दीजिए। हो गया आपका प्रोडक्ट, कभी भी गलत नहीं होगा। बात समझ गए? ऐसे आपको करना है। क्या करना है, Michael donor लीजिए, उसका एक एच कम करिए, कहाँ से, एक्टिव मिथिलीन ग्रुप से। माइकल एक्सेप्टर से क्या करिए, डबल बॉन्ड को रिमूव करिए, alpha पोजीशन पे क्या करिए, एक एच ऐड कर दीजिए और Michael donor और बीटा कार्बन में जो alpha beta unsaturated compound का है, चुपचाप बॉन्ड फॉर्म कर दीजिए, आपका प्रोडक्ट दो मिनट में तैयार हो जाएगा। इसीलिए इसको बोलते हैं ट्रिक। ट्रिक का क्या मतलब है, आप तुरंत कर लीजिए, जब प्रैक्टिस में आ जाएंगे कुछ याद ही नहीं करना, बॉन्ड तोड़िए खटाक से जोड़ दीजिए, ठीक है।
आइए अब हम क्या करते हैं, कुछ एग्जाम्पल प्रैक्टिस करते हैं। एग्जाम्पल बहुत ही आसान है। मान लीजिए हमने आपको ऐसा कुछ मॉलिक्यूल दे दिया है, क्या दे दिया है, कुछ ऐसा मॉलिक्यूल दे दिया है, और साथ में हमने आपको यहाँ पे NO2 ग्रुप दे दिया है, और हमने क्या किया है, इसको बेस की प्रेजेंस में क्या किया है, ट्रीट किया है, और यहाँ पे H प्लस भी मान लीजिए हल्का सा डाल दिया है, और आपको हमको प्रोडक्ट भी है, बेस आपका कुछ भी हो सकता है। तो क्या करना है, पहले क्या करेंगे हम मैकेनिज्म से करेंगे और फिर आप लोग ट्रिक से करिएगा। देखिए अब पहचानना है कि हमारा जो एक्टिव मिथिलीन कंपाउंड्स कौन सा है। तो देखिए CO के बगल में CH2 है, यही हमारा क्या है, एक एक्टिव कंपाउंड्स होगा। क्या होगा, एक्टिव कंपाउंड, यानी ये हमारा क्या होगा, Michael donor. ये क्या होगा हमारा, माइकल एक्सेप्टर, ठीक है, माइकल एक्सेप्टर। बाकी आपका बेस की प्रेजेंस में ट्रीट करिए। चलिए ऐसा करते हैं, पहले हम लोग क्या करते हैं, पहले हम लोग ट्रिक के आधार पे करते हैं। ट्रिक मैंने आपको क्या सिखाई, आप लोग घर पे मैकेनिज्म करते रहिएगा, मैकेनिज्म बिल्कुल सेम। ट्रिक के आधार पे क्या करिए, जो आपका एक्टिव मिथिलीन कंपाउंड हो उसके बगल वाली पोजीशन पे यहाँ पे क्या करिए, एक एच कम करिए। तो अभी दो थे, एक एच कम हुआ, ठीक। क्या करना है, माइकल एक्सेप्टर लेना है। माइकल एक्सेप्टर को क्या करना है, इस डबल बॉन्ड को क्या करना है, रिड्यूस करना है। और यहाँ पे क्या करिए, पीएच आपका तो लगा है ही, ठीक है। alpha पोजीशन होगी ना ये, देखिए ये जीरो, ये alpha पोजीशन, alpha पोजीशन पे क्या करिए, एक एच ऐड कर दीजिए। क्या करना है, एक एच हमने क्या किया, पहले से ऐड कर दिया, एक तो पहले से था तो आपके दो एच हो गए, ये एक एच हमने ऐड कर दिया। और ये बीटा पोजीशन है, कौन सी, ये बीटा पोजीशन है। क्या करना है आपको, इसके और इसके बीच में क्या करना है, बॉन्ड को फॉर्म कर देना है। बॉन्ड को क्या करना है, फॉर्म कर देना है। तो इक्विवेलेंट स्ट्रक्चर हम क्या ऐसे लिख सकते हैं, थोड़ा अच्छा लगेगा देखने में, ऐसा लग रहा है थोड़ा Chemistry मज़ा नहीं आ रही है। यही हमारा क्या होगा, माइकल प्रोडक्ट। बिल्कुल मस्त सा बन गया कंपाउंड, दो मिनट में बन गया। तो मक-, अगर मान लीजिए मैकेनिज्म भी करने चलिए मैं एक और बता देता हूँ। मैकेनिज्म करना है तो देखिए यहाँ से आपको पहले कोई बेस आएगा, मैकेनिज्म क्या करनी है ध्यान से देखिए, बस मैं डायरेक्ट बता दूंगा। ये कोई यहाँ से बेस आएगा, ये क्या करेगा, एक्टिव मिथिलीन कंपाउंड से आपका CO माइनस लेगा, फिर ये क्या करेगा, ये अपने माइकल एक्सेप्टर पे अटैक करेगा। नाइट्रो ग्रुप कुछ इस तरह से हम लोग लिखते हैं, यहाँ पे प्लस चार्ज। फिर क्या होगा, ये बीटा पोजीशन पे अटैक करेगा, पाई इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट होगा और ये कुछ न्यूक्लियस इस तरह से जाएगा और आपका कंपाउंड ये पी एच, यहाँ से C H double bond N C H, हाँ ये यहाँ पे जुड़ा है, ये सी एच रहेगा, ठीक है, और हम ऐसे रहेगा, और एन ओ माइनस, ये क्या हो जाएगा, ओ माइनस, यहाँ पे एन ए रहेगा, फिर ये क्या हो जाएगा, कीटोइनाल टाटोमेरिज्म। मैं डायरेक्ट कर दे रहा हूँ, hydrolysis, hydrolysis plus keto enol tautomerism साथ में हो जाएगी, और आपका प्रोडक्ट कुछ ऐसा बनेगा। देखिए सी ओ पी एच, यहाँ पे सी एच टू, ये एन ओ टू, यही हमारा क्या है, एक प्रोडक्ट बन गया। देखिए मैकेनिज्म करने में कितना टाइम लगा, टाइम लगता है मैकेनिज्म करने में, ट्रिक करने में आपको कोई टाइम नहीं लगता है। देखिए प्रोडक्ट क्या बन गया, सेम बन गया। तो आपको आइए देखिए अब हम क्या करेंगे, हम बस केवल ट्रिक के आधार पे करेंगे। मान लीजिए हमने आपको यहाँ पे कोई ऐसा कंपाउंड दे दिया, नाइट्रोइथेन, क्या दे दिया, नाइट्रोइथेन। इसका स्ट्रक्चर क्या होगा, कुछ इस तरह का होगा नाइट्रोइथेन, ठीक। इसको हमने ट्रीट कर दिया R C H double bond C O R dash. फिर क्या करना है, इसको हमने बेस की प्रेजेंस में ट्रीट कर दिया, किससे, बेस की प्रेजेंस में, प्रोडक्ट आपको पी बनेगा। तो पता है ये पहचानना है आपको बस केवल Michael donor अपना यही होगा। ये क्या है, क्योंकि इसके पास क्या है, एक्टिव ग्रुप, एक्टिव ग्रुप। ये क्या है हमारा माइकल, ये हमारा माइकल एक्सेप्टर है। तो हम क्या करेंगे, हम बस केवल ट्रिक पे करेंगे, ठीक है, जो इजी है वो ट्रिक के आधार पे करेंगे। अभी नेक्स्ट एग्जांपल थोड़ा टफ है, उसको मैकेनिज्म के थ्रू करेंगे। देखिए यहाँ पे क्या है, ट्रिक से हो जाएगा, ट्रिक से वो भी हो जाएगा, लेकिन थोड़ा मैकेनिज्म सही रहेगी। देखिए ट्रिक के आधार पे क्या करना है, मैंने आपको क्या बताया, एक एच कम करिए, एक एच कम कर दिया, देखिए, ठीक है। फिर क्या करना है, इसका, इसको ऐसे लिख लीजिए, ठीक, इस पर एक एच ऐड कर दीजिए, डबल बॉन्ड रिड्यूस कर दिया, यहाँ पे क्या लगा है, एक आर लगा है, इसके बीच में क्या करिए, बॉन्ड फॉर्म करिए, यही हमारा क्या है, एक माइकल प्रोडक्ट। देखिए अब अगर हम नेक्स्ट एग्जांपल की बात करें तो ये कंपाउंड बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपका एग्जाम्स के लिए। तो देखिए हमने मान लीजिए कुछ ऐसा मॉलिक्यूल ले लिया, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक, इन कंपाउंड्स का नाम होता है कॉमरिन। क्या नाम होता है? कॉमरिन कंपाउंड। ठीक, यहाँ फोर्थ पोजीशन पे है तो इसको बोलेंगे हम फोर्थ हाइड्रोक्सी कॉमरिन। ठीक है, अब इसको हमें रिएक्शन करवानी है, हमने एक माइकल एसेप्टर से, किससे? माइकल एसेप्टर से हमने यहाँ पे ईटी ले लिया। ठीक है, अब हमने ईटी ले लिया और इसको हमने बेस की प्रेजेंस में ट्रीट किया है। किसके प्रेजेंस में? बेस में। आपको प्रोडक्ट पी बनेगा। तो देखिए ये कैसे होगा। अब इसके पास तो क्या है, इसके पास तो एक एक्टिव मिथिलीन ही ग्रुप नहीं है। यहाँ पे देखिए एक्टिव मिथिलीन ग्रुप कहाँ है, तब कैसे होगा? तो ध्यान से देखिए, इसको नोट डाउन कर लीजिए, मैं इसको रब कर रहा हूँ फोर हाइड्रोक्सी कॉमरिन को। ध्यान से देखिए, ये जो है ये क्या है, एक इनॉल फॉर्म। जब इसमें हम बेस डालेंगे, ठीक है, बेस आएगा, बेस मान लीजिए हमारा एल्कोक्साइड आयन, ये क्या करेगा, ये प्रोटॉन कैसा होगा, एसिडिक, इस ये प्रोटॉन एब्स्ट्रैक्ट कर लेगा कुछ इस तरह से, ओ माइनस सी ओ, फिर ये क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन बैक होंगे और कुछ इस तरह से बनेगा, यानी ये कीटो इनॉल टाटोमेरिज्म शो करेगा, ओ माइनस ओ माइनस। अगर मान लीजिए बेस नहीं डाला हुआ है तो आप डायरेक्ट की इनॉल फॉर्म को कीटो में चेंज कर सकते हैं, कीटो पे एक्टिव मिथिलीन ग्रुप बेस से रिएक्ट कर सकते हैं, आप दूसरी तरह से भी मैकेनिज्म कर सकते हैं। अब देखिए ये हमारा हो गया Michael donor. क्या हो गया? Michael donor. अब ये Michael donor किससे रिएक्ट करेगा? हमारे alpha बीटा। तो इस ग्रुप का नाम क्या है? फिनाइल, पीएच लिख लेते हैं, छोटा हो जाएगा थोड़ा, और सीओ एटी, बस बन गया। अब क्या करना है, आप मैकेनिज्म के थ्रू देखिए, ट्रिक के थ्रू देखिए। तो क्या करना है, ये यहाँ पे अटैक करेगा, इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट कुछ इस तरह से होता है, तो प्रोडक्ट हमारा क्या बनेगा, देखिए यहाँ पे क्या रहेगा, ये पीएच, और मैं सब कुछ डायरेक्ट लिख देता हूँ, मैकेनिज्म बनाने की मेरी कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ से पीएच सीएच C H two C O E T, ठीक है, समझ में आ रहा है जो लिखा ये ई टी है, ठीक है, वही बाकी बचा हुआ है। अब ध्यान से देखिए, ये जो स्ट्रक्चर है क्या ये इस फॉर्म में एग्जिस्ट करेगा? करेगा भी और नहीं करेगा तो इसकी जो देखिए ये प्रोटॉन, यहाँ पे प्रोटॉन देखिए, एक प्रोटॉन है भी, ये प्रोटॉन बहुत ज़्यादा एसिडिक हो गया, क्या हो गया, बहुत ही ज़्यादा एसिडिक है सीओ ग्रुप होने की वजह से। तब ये क्या करेगा, ये टाटोमराइज कर जाएगा, क्या कर जाएगा, टाटोमराइज, यानी कीटो फॉर्म है ये, तो किसमें चेंज हो जाएगा, इनॉल फॉर्म में, जैसे पहले स्टार्टिंग में था वैसे ही एग्जिस्ट करेगा ये। देखिए ये ओ एच ओ, यहाँ पे सी डबल बॉन्ड ओ, फिर क्या होगा, यहाँ पे देखिए पी एच लगा हुआ है, यहाँ पे क्या है सी एच टू और ये सी ओ ए टी, यही हमारा क्या है एक माइकल प्रोडक्ट। बात समझ गए, बिल्कुल सही है। बाकी यहाँ मान लो कार्बन वार्बन कम हो जाए तो आप लोग सही कर लिया करिए। अब देखिए, अब अगर हम बात करें, देखिए जो माइकल एडिशन है इसके बहुत सारे एग्जाम्पल हैं और बहुत सारी एप्लीकेशन में है। जैसे अभी हम आपको आगे पढ़ाएंगे रॉबिन्सन एनुलेशन, ठीक है, रॉबिन्सन एनुलेशन में इसके साथ तो भैया बहुत चलता रहता है हमेशा, वो उसमें माइकल एडिशन का रिएक्शन का एक पार्ट है पूरा, ठीक है। उसके बाद हम आपको पढ़ाएंगे डिकमान एस्टर कंडेंसेशन पढ़ाएंगे, उसमें भी इसका यूज है। तो ये हर रिएक्शन के साथ साथ आती रहती है, ठीक है, इसलिए ये रिएक्शन इंपॉर्टेंट है। मैं आशा करता हूँ कि आप लोग इतना समझ गए होंगे। बाकी हम इस वीडियो को यहीं पे स्टॉप करते हैं। बाकी जितने भी रिमेनिंग एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है, रिमेनिंग एग्जाम्पल्स हैं इस रिएक्शन की फर्दर ए, क्या एप्लीकेशन है, ये नेफ रिएक्शन के साथ भी कंपाइल करके आती है, ठीक है। तो ये बहुत ही ब्रॉड रिएक्शन है, बहुत ही रिएक्शन के साथ आती है, तो ये रिएक्शन क्या है, धीरे धीरे ऐसे चलती रहेगी, ठीक है। तो मैं इस वीडियो को यहीं पे स्टॉप करता हूँ एंड गुड लक, आप लोग अच्छे से मजे करिए। Okay, thank you.